इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. Neurocol Tablet Parkinson's रोग में stroke, सिर में चोट, अलजाइमर रोग और या दाश्ट में कमी, यानि की dementia के इलाज में मदद करता है. यह मस्तिश्क में तंत्रिका कोशिकाओं को नुकसान से बचाता है और शतिग्रस तंत्रिका कोशिकाओं की मरम्मत करने में भी मदद करता है. Neurocol Tablet खाने के साथ या बिना खाना खाए भी लिया जा सकता है. हाला कि इसे हर दिन एक तैस समय पर लेने की सलाह दी जाती है क्योंकि इससे शरीर में दवा के समान लेवल को बनाए रखने में मदद मिलती है. आपकी खुराक आपकी उम्र और उस थिती पर निर्भर करती है जिसके लिए आपका इलाज किया जा रहा है. इस दवा की खुराक और अनुपान की अवधी के लिए अपने डॉक्टर से सलाह लें. अपने डॉक्टर से बात किये बिना अचानक से इसे लेना बंद न करें क्योंकि इससे आपके लक्षन और भी बिगर सकते हैं. इस दवा से देखे गए कुछ सामाने साइड इफेक्ट में ब्लड प्रेश घर जाना, पेट में दर्द, डायरिया, यानिकी, दस्थ और अन्यमित होट रेट शामिल हैं. हाला की ये अस्थाई हैं और आमतोर पर अपने आप ही ठीक हो जाते हैं. अगर ये कम नहीं होते हैं, या आपको परिशान करते हैं, तो कृपया अपने डॉक्टर से परामर्ष लें. इस दवा को लेने से पहले, अगर आपको कभी भी किड्नी से संबंधित कोई समस्या रही हो या आपको दौरे, यानिकी, मिर्गी या, फिट्स की समस्या है, थी तो अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताएं. इलाज शुरू होने से पहले आपके द्वारा ली जाने वाली सभी दवाओं के बारे में अपने डॉक्टर को बताएं. यदि आप गर्भवती हैं, गर्भधारन करने की योजना बना रही हैं, या स्तनपान करा रही हैं, तो इस दवा का इस्तिमाल करने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं. विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद. अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें. और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें. और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें. धन्यवाद.